नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे printer अटैच नहीं होता है। जैसे किसी पीसी के अंदर printer जुड़ा हुआ है और आपके पीसी के अंदर printer जोड़ना है तो विंडो और आर बटन दबा के आप उस पीसी का एड्रेस लिखते हैं, डबल स्लैश लगा के उस पीसी का एड्रेस लिख के क्लिक करते हैं तो उसका sharing किया हुआ printer आपके सामने शो होता है। लेकिन उसके राइट क्लिक करके कनेक्ट करने की जब कोशिश करते हैं तो वहाँ एक error आ जाती है जो कुछ इस प्रकार की रहती है, connect to printer, Windows can not connect to the printer, नीचे operation failed with error zero one zero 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 one ऐसा करके ये error आ जाती है। अब इसको कैसे करना है, इसके लिए आपको सर्वर का जो पीसी है, जिस पीसी के अंदर आपका printer अटैच्ड है उस पीसी के अंदर कुछ सेटिंग करनी रहेगी आपको। वो क्या सेटिंग रहेगी वो मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले अपन चलते हैं अपने जिस पीसी के अंदर printer जुड़ा हुआ है उस पीसी के अंदर जाएंगे और उस पीसी के अंदर आप Windows 10 है तो रजिस्ट्री एडिटर सर्च करेंगे तो आ जाएगा, यदि Windows 7 है तो रन बटन में R E G E D I T लिखेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें सबसे ऊपर ही ऊपर तीन चार ऑप्शंस आएंगे। उसके अंदर H E H K E Y local machine करके एक ऑप्शन है, उसके अंदर एक सिस्टम का ऑप्शन है। सिस्टम के ऑप्शन पे करंट कंट्रोल सेट पे जाना है, उसके बाद कंट्रोल पे जाना है, उसके बाद प्रिंट का जो ऑप्शन आ रहा है उस प्रिंट के ऑप्शन पे जाओगे तो कुछ आपका इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू बटन पे जैसे जाओगे तो नीचे डी डब्ल्यू ओ आर डी बत्तीस बिट वैल्यू का ऑप्शन आ रहा है, वो वैसे ही क्लिक करोगे तो एक इसके अंदर फाइल ऐड हो जाएगी। अब ये जो फाइल ऐड हुई है इसके अंदर आपको कुछ नाम लिखना है, वो नाम लिखोगे तभी वो काम करेगा। वो नाम क्या है मैं नीचे आपके इसी में दे रहा हूँ, वो नाम रहेगा R P C A U T H N level privacy enable. ये नाम सेम टू सेम आप इसके जो नाम है इसके अंदर आप टाइप कर देंगे। तो अपन टाइप कर लेते हैं R P C A U T H N L E V E L P R I V A C Y E N A B L E D. ये नाम जैसे लिख दिया, राइट क्लिक करके मॉडिफाई बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पे वैल्यू पे जीरो रखना है और सबसे ये हेक्टाबेकल जो ऑप्शन है ये सबसे ऊपर रखना है और क्लिक कर देना है। अब विंडो और आर बटन यहाँ पे उसके अंदर लिखेंगे service dot M S C, S E R V I C E S dot M S C लिखेंगे तो एक आपके सामने विंडो ओपन होगी। इसके अंदर आपको ढूंढना है printer स्पूलर। तो printer स्पूलर को इसको रीस्टार्ट कर देंगे। ये जैसे ही रीस्टार्ट हो जाएगा तो इसको बंद कर देंगे। अब अपन चलेंगे जिस पीसी के अंदर printer अटैच नहीं हो रहा है उस पीसी के अंदर जाएंगे, वापस विंडो और आर दबा के उस पीसी का जो अपना सर्वर है उसका एड्रेस लगाएंगे डबल स्लैश करके। तो विंडो और आर बटन दबाइए और उसके अंदर डबल स्लैश लगा के अपना जो है वो लगा दीजिए। तो ये printer ओपन हो गया है। printer पर राइट क्लिक करें, कनेक्ट कर दें तो ये ड्राइवर इंस्टॉल का मांग रहा है, ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएंगे और ये कनेक्ट हो चुका है। दोबारा से कनेक्ट कर देते हैं। अभी इसको देख बंद कर लेते हैं। चलते हैं printer एंड प्रॉपर्टी के अंदर, वहाँ पे भी आपको दिखेगा कि आपका printer अटैच्ड हो गया है। तो और भी इससे संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के बता सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।